प्रिविद्यार्थियों, वार्षिग मुल्यांकर्ण वर्षिट 2021-22 कक्षा आठ विशेगणीत हिंदी मात्यम और यह खंड अ है लिखित परिशा, परिशा की अवधी ढ़ाई गंते है और पुर्णांक है साथ यहां से वर्षिट पर कारे प्रारम करें खंड अब बहु विकल्पी यह प्रष्ण है एक से दस निर्देश प्रष्णों को पढ़कर नीचे दिये गए विकल्पों में से सही विकल्पा चुनकर लिखिए प्रश्ण एक है निम्न रिखित मेंसे कि संक्या को रिन 5 बटे 4 में जोडने से रिन 1 प्राप्त होगा विकल्बदिये हैं रिन 1 बटे 4, 1 बटे 4, रिन 5 बटे 4 और 3 बटे 4 प्रश्ण नमर दो निम्न परिमे संख्याओं में से कोन सी परिमे संख्या 2 बटे 3 और 3 बटे 5 के बीच इस्तित है संख्याई दी है 6 बटे 15, 6 बटे 30, 19 बटे 30 और 19 बटे 15 प्रश्ण तीन है उन 50 एक सब वारगर इन 36 वाय वारगर के गुणनघन क्या होंगे ए दिया है 7 एक सिरिंट 6 वाय, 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 7 एक दो गटाएं तो साथ आए तो नो में से दो गटाएंगे तो साथ आएगा या पक्षांतर करो रिन दो का उधर करेंगे धन दो हो जाएगा साथ और दो नो हो जाएगा तो एकस कमान नो आजाएगा प्रश्ट नमबर पांच है 18 एक सभागित 9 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 एक सभा से 24 घटा दो तो यह आ जाएंगे 156 इसके इसाप से भुजाएं निकलेगी कि कितने निकला है प्रश्ट नबर साथ निम्न में से द्वी मिमी आकरती है यहाँ पर जो बाई अकॉंड को बाद चूइज दिया है तो 360 में चूइज का भाग देंगे तो कितना मान आएगा 15 आएगा तो यहाँ पर 15 उत्तर होगा आप भी सूतर से देख लिए ना प्रश्ट नबर साथ निम्न में से द्वी मिमी आकरती है वर्ग गोला घं शंकु तो देखो घं शंकु जो वर्ग है वह साम यह द्वी मिमी है वह सामने सब कुछ दिख जाए वह द्वी मिमी आकरती है गोले सामने से सब कुछ नहीं दिखता है इसके पीछे भी भाग रहता है घं में भी ऐसा रहता है इसके पीछे भाग देता है जो दिखाई नहीं देता है शंकु में भी पीछे की तरफ भाग रह अगर शुन्य हो तो उसका मान होता है एक तुए यहां इसका मान एक आएगा प्रश नमर्ण देखें तीन बार गुणा हुँआ रहा है फिर एक और आट आता है अठ चुक बद्दीस तो दो आएगा इक आएका आँक आँक प्रश्ण नमर दस घनाब में फलकों की संक्या है और घन में फलकों की संक्या दोनों में समान होती है जो छे होती है प्रश्ण नमबर लगुत्तरी प्रश्ण है प्रश्ण 11 से 20 निर्देश नीचे दिये गए प्रश्णों के उत्तार लिखिए प्रश्ण 11 अभाज्य गुणनकन विदी से 400 का वर्गमुल ग्याद किजिए प्रश्ण 12 वियंजक एक से गुणित एक स्रीड तीन धन दो को सरल किजिए और एक से बराबर एक के लिए मान ग्याद किजिए प्रेश्ट नमबर 13 दो दूनु चार तिरी बारा बारा एक सुवाय यह दो ए भी हो जाएगा बी का वर्ग मतलब तीन वाय का वर्ग तो तीन का वर्ग नो और वाय का वर्ग वाय गव तो यह हो जाएगा चार एक सुवाय धन किता हो जाएगा दो दूनु चार तिरी बारा बारा एक सुवाय धन प्रश्च नमर चौदा यदि किसी बहु फलक के साथ फलक और दस सिर्सा है तो आईलर सुत्र से किनारों के संक्या ग्याद कीजिए प्रश्च नमर पंद्रा एम का मान ग्याद कीजिए लिखा है रिन तीन की घाद एम धन एक जो इनलार्ज कर देता हूं में इसको ये लिखा है रिन तीन की घाद एम धन एक गुनित रिन तीन की घाद पांच बराबर रिन तीन की घाद साथ अब देखो सभी में रिन तीन रिन तीन है तो गुणा करने पर घाते जूड़ जाएगी तो एम धन एक धन पांच तो एम धन छे हो गया और इधर है साथ तो ये घ पिर आगया प्रश्ण नमर 16 एक सुबर के दन पांच एक सदन छे के गुणनखंड कीजिए तो यह हल करना नहीं तुम्हें पूरे प्रश्ण पत्र का इंसर बताऊंगा आपको अभी बताऊंगा तो वीडियो का भी लंबा हो जाएगा प्रश्ण नमर 17 जब एक पांसर को फेका जाता है तब पांसर बड़ी एक संक्या आने की प्रायक्ता क्या होगी तो देखो पांसर में 6 अंगों होते हैं 1,2,3,4,5,6 या 6 फलक होते हैं प्रत्य फलक पे एक आकंगा लिखा तो 6 हो गए अब 5 से बड़ी क्वेण एक ही आंक आएगा 6 और 6 की आने की प्रायक्ता गया है तो 6 पूरे फलक में किव एक ही बार है और total फलक किते हैं 6 है तो प्रायक्ता क्या हो जाएगी अनुकुल संभावना बटे कुल संभावना अनुकुल संभावना मतलब 6 किती बार आ सकता है क्योंchemical 1 बार और कुल संभावना किती है, कुल फलक किती है, 6 तो बटे में 6 आ जागा, तो एक बटे 6, इसकी क्या होगी? प्राईकता, इस प्राकार से प्राईकता निकालते हैं प्रश्ण 18 वह सबसे चुटी संक्या गयात कीजिए जिससे 243 का गुणा करने पर पूर्ण घन प्राप्त हो जाए प्रश्ण 19 एक ऐसे सम्च अतुरूपच का शेत्रवल गयात कीजिए जिसके विकणों की लंबाईयां 10 cm और 12 cm है प्रश्ण 20 छे बटे तेरा को रिण साथ बटे सोला की व्यूत्क्रम से गुणा कीजिए तो छे बटे तेरा को रिण साथ बटे सोला की व्यूत्क्रम व्यूत्क्रम मतलब उल्टा ति उसको उल्टा कर दो 16 को उपर लियाओ, रिण 7 को नीचे लियाओ, अब गुणा करो और देखो क्या आता है, दिर के उत्तरी प्रश्णा, प्रश्ण 21 से 24, निर्देश, नीचे दियेक प्रश्णों के उत्तर लिखी है, प्रश्ण 21, सरीता के पिता की आयू, उन पचास वर्स है, उनकी आयू, सरी प्रश्ण 12 की समानता चतर पुछ के दो आसन अकुनों का अनपात, तीन अनपात दो है, समानता चतर पुछ के सभी कौनों का माप ग्याद कीजिए, फिर चलता है अगले प्रश्ण ? प्रश्ण नबर तीवीज, 14 सेंटिमेटर चवड़ाई वाले एक आयताकर कागज को चवड़ाई के अनुदिस मोड़ कर 20 सेंटिमेटर त्रिज्या वाला एक बेलन बनाये जाता है प्रश्ण नबर चोवीज, निम्न लिखित बारमबरता बंटन साड़ने का अध्यन कीजिए और उसके नीचे दिये वे प्रश्णों के उत्तर लिखी है वर्गंतरा दिया है रूपियों में देनी का है और बारमबरता है स्रमिकों की संक्या तो 100 से 125 में 45, 125 से 150 में 25, 150 से 155 तक 55, 155 से 200 तक 125, 200 से 225 तक 140, 225 से 250 तक 55, 250 से 255 तक 35, 250 से 300 तक 50, 300 से 325 तक 20 और बारमबरता का योग क्या है पांसो पचास वर्गंतरा लोग की माब क्या है वर्गंतरा लोग की माब बताना की क्या है किस वर्गंतरा लोग की सबसे आधिक बारमबरता है तो वर्गंतरा लोग की माब क्या है 100 से 125 मतलब 25 का अंतर है 125 से 125 तक 25 का अंतर है कि नंबर तीन है किस वर्गे की सबसे कम बारंबड़ता है सबसे कम देखो आपन कि सबसे कम में किसकी है यह 45 25 55 35 यह सबसे कम है 20 किसकी है यह कि यहां पर है यह यह 55 है और यह 25 है यह पतर है यह और यह यह दो वर्ग है इनके जिनके बारंबड़ता एक ही है बागी 45, 25, 25, 125, 140, 55, 35, 50, 20 सब अलग अलग है क्यों 55, 55 यह दो जग है 55 और 55 55 की वर्गांतराल क्या है 150 से 150 और इसकी है 225 से 250 यह हो गया पूरा है न तो यह आपने देखा कक्षा आठ की गणि हिंदी माद्यम में और सिंग मुल्यांकर वर्शिट 2021-22 इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद